आते हैं चैप्टर फोर्थ की लास्ट एक्साइज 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 4.4 पे कॉश्यन नमबर फर्स्ट में लिखा हुआ है निम्न दुईखात समी करणों के मूलों की प्रकति याद कीजिए यदि मूलों का आस्तित तो हो तो उन्हें याद कीजिए यह कैसे करना है यह हम समझेंगे हमारे पास जो quadratic equation होगा उसकी हम compare करेंगे ax square plus bx plus c is equal 0 से यहां से हमें values मिलेगा a का b का और c का यहां से हम विविक्तिकर d का value निकालेंगे b square minus 4ac यहां पर 3 conditions होगी पहली condition होगी d is greater than 0 यानिकी जो हमारा मान आया है वो कैसा है पहुजेंचो इसका मतलब है मूलों का आस्तित तो होगा मूल का आस्तित तो होगा और मूल किस तरह के होंगे पयश होंगे और कैसे होंगे और equal नहीं होंगे मतलब दो मूल जो हमें मिलेंगे वो अलग-अलग होंगे एक जैसे नहीं होंगे second condition यहां बनती है D is equal 0 इसका मतलब भी है कि मूलों का आस्तित्थ होगा मूल होंगे और वो मूल कैसे होंगे real भी होंगे और equal भी होंगे दौनों मूल एक जैसे आएंगे जो last condition होगी condition third d is less than 0 इसका मतलब है हमें negative value मिलेगा यहाँ पर और यहाँ पर मूलों का अस्तित्व नहीं होगा समीकर्ड का अस्तित्व नहीं होगा और मूल यहाँ पर हमें जो मिलेंगे वो कैसे होंगे काल्पिनिक imaginary इस तरह से equation को हम solve करेंगे और उसकी equation की nature define करेंगे question number first में first question लिखा हुआ है 2x square minus 3x plus 5 is equal 0 तो सबसे पहले हम इसकी compare करेंगे इससे तो ax square plus bx plus c is equal 0 से तो a is equal मिला हमें 2 b is equal मिला हमें minus 3 और c is equal मिला 5 अब हम यहाँ पर d की value find करेंगे d is equal होता है b square minus 4 ac तो b square का मतलब minus 3 का square minus 4 ac यह मिला हमें 9 minus 40 minus का 31 यह कैसा है negative इसका मतलब है समीकरण का कोई भी अस्तित्व नहीं है और समीकरण कास्तित्व नहीं है मतलब मूल कैसे होंगे कालपनिक होंगे वास्तविक नहीं होंगे जो second question है उसमें लिखा हुआ है question number second इसमें लिखा हुआ है 3x square minus 4 under root 3 x plus 4 is equal 0 यहाँ पर a का value होगा 3 b का value होगा minus 4 under root 3 और c का value होगा 4 d is equal b square minus 4ac b square minus 4 root 3 का square minus 4ac यह मिलेगा हमें 16 into 3 48 48 minus 48 d is equal 0 समीकर का आस्तित तो होगा और mole किस तरह के होंगे real होंगे और equal भी होंगे क्यों? equal इसलिए होंगे क्योंकि d का value है 0 के बराबर अब हमें यह equal जो mole होंगे वो हमें निकालना है तो प्रोसेस वही यूज करना है हमें द्विघाती सूत्र के माद्य हमसे यह निकालना है x is equal minus b plus minus x is equal minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a इसका यूज करके हम x की value find करेंगे जैसी की हमने previous lecture में की थी question number third इसी तरह से आपको करना है अब हम second में लिखा हुआ है निम्न प्रत्यक द्विघात समी करण में k का ऐसा मान याद कीजिए कि उसके दो बराबर मूल हों इसमें दो questions लिखे हुए हैं हम यहाँ पर second question solve कर रहे हैं लिखा हुआ है k x और bracket में है x minus 2 plus 6 is equal 0 इसको हम पहले व्यवसित बना लेते हैं k x square minus 2 k x plus 6 is equal 0 यहाँ हम इसकी compare करेंगे a x square plus b x plus c is equal 0 से तो हमें a का value मिलेगा k b का value मिलेगा minus 2 k और c का value मिलेगा 6 और हम यहाँ पर d का value find करेंगे d is equal b square minus 4 ac तो यहाँ पर b square का मतलब है minus 2 k का square minus 4 a का value है k और c का value है 6 यह मिलेगा 4 k square minus 24 k question में लखा हुआ है कि k का ऐसा अमान निकालना है कि दो बराबर मूल हो मूल बराबर होंगे कौन सी condition में बराबर होंगे मूल यदि d का अमान 0 के equal हो d is equal 0 तो d का value है 4 k square minus 24 k is equal 0 यहाँ हम 4 k common लेंगे तो हमें मिलेगा k minus 6 is equal 0 4 k is equal 0 and k minus 6 is equal 0 तो k is equal 0 मिला और k is equal 6 मिला तो इस तरह से हमें k की values फाइंड हुई k is equal 0 और k is equal 6 next question question number 3 क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चोड़ाई से दोगनी हो और उसका चितरफल 800 square meter हो यदि हाँ तो उसकी लंबाई और चोड़ाई याद कीजिए तो सबसे पहले तो हमें लंबाई और चोड़ाई मानना पड़ेगी हमने मान लिया लिखा हुआ है जिसकी लंबाई चोड़ाई से दोगनी हो माना चोड़ाई कितनी है x तो लंबाई कितनी हो जाएगी 2x क्यों होगी 2x क्योंकि question में लिखा हुआ है लंबाई जो है चोड़ाई से दोगनी है चोड़ाई x है तो लंबाई होगी 2x और छेत्रफल क्या होता लंबाई into चोड़ाई और छेत्रफल हमें कितना दिया गया 800 स्क्वेर मीटर लंबाई है x और चोड़ाई है 2x 2 से यह हम डिवाइड कर देंगे तो हमें x into x x square is equal 400 x is equal plus minus 20 minus में हो नहीं सकता क्योंकि लंबाई चोड़ाई जो होती है हमेशा plus में होती है तो x is equal 20 meter यह आगई चोड़ाई और लंबाई हमने माना थी 2x 2 into 20 40 meter यह हो जाएगा answer question number fourth इसमें लिखा हुआ है क्या निमनिस्थिती संभव है यदि है तो उनकी वर्तमान आयू ज्यात कीजिए दो मित्रों की आयू का योग 20 वर्स है चार वर्स पुर उनकी आयू का गुड़नफल 48 था दो मित्रों की बांत की गई है हमने मान लिया पहले मित्र की आयू वर्तमान आयू इन प्रिजेंट कितनी है एक्स वर्स दोनों की आयू का योग हमें दिया गया है कितना 20 यर्स तब दूसरे मित्र की आयू कितनी होगी 20 मैंसे हम एक्स माइनस कर देंगे जो बचेगा वो होगी यानि कि 20 माइनस एक्स वर्स अब चार वर्स पहले की बात की गई है तो चार माइनस कर दिया जाएगा एक्स मैंसे चार माइनस करेंगे एक्स माइनस फोर दूसरे मित्र की आयू 20 माइनस एक्स मैंसे 4 माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 16 माइनस एक्स और कॉशन में लिखा हुआ है इनकी आयू का गुड़नफल 48 था तो हम दोनों का multiply करेंगे x minus 4 16 minus x is equal 48 x का multiply करेंगे तो कुछ इस तरह से हमें solution मिलेगा minus का x square plus का 4x और plus का 16x 20x ये minus 64 minus 48 is equal 0 minus x square plus 20x minus यहाँ minus से multiply कर देंगे तो sine change हो जाएंगे a is equal मिला 1 b is equal minus 20 c is equal 1, 1, 2 यहाँ हम विविक्तिकर निकालेंगे d की value d is equal v square minus 4a सी फर्मला उस करेंगे b का value है minus 20 minus 20 का square minus 4 a का value है 1 और c का value है 1, 1, 2 तो यह मिलेगा 400 minus इसको हम solve करेंगे तो minus का 48 मिला जो की negative है और negative है समींकरण का आस्तित्व नहीं होगा तो इस तरह की condition possible नहीं है जैसा की question में कहा गया है last question देखते है question number 5 इस chapter 4 का last question लिखा हुआ है क्या परिमाप 80 मीटर और छेदरफल 400 square मीटर के पार्क को बनाना संबव है यदि है तो उसकी लंबाई और चोड़ाई याद कीजिए हमें नहीं है पता चोड़ाई तो हमने मान लिया माना पार्क की चोड़ाई एक्स मीटर परिमाप कितना दिया गया परिमाप दिया गया 80 मीटर परिमाप क्या होता 2 इंटू लंबाई प्लस चोड़ाई इस इक्वाल 80 2 से यह 40 वाल डिवाइड हुआ लंबाई प्लस चोड़ाई है एक्स इस इक्वाल 40 तो लंबाई हो गई 40 माइनस एक्स मीटर अब हमें आंगे क्या दिया गया है छेत्रफल 400 स्क्वार मीटर पार्क का छेत्रफल 400 स्क्वार मीटर छेत्रफल क्या होता है लंबाई into चोड़ाई लंबाई है 40 माइनस एक्स और चोड़ाई है एक्स इस इक्वाल 400 यह सॉल्व कर रहेंगे 40 माइनस एक्स माइनस एक्स स्क्वार माइनस 400 यहीं ले आए तो minus x square plus 40x minus 400 equal में 0 यह minus से multiply करेंगे यह positive यह negative और यह भी positive तो यहाँ पर हमें a का value मिला 1 b का value मिला minus 40 और c का value मिला 400 यहाँ हम विविक्तिकर का formula यूज़ करेंगे minus 40 का whole square minus 4 1 400 यह 60 इस तरह से हमें मिला d is equal 0 मतलब मूलों का अस्तित्व होगा और मूल कैसे होंगे real or equal और वो हम सूत्र के माध्यम से solve करके निकाल लेंगी तो हमें x की value मिले कि वो होगी पार्क की चोड़ाई और हमें लंबाई चाहिए है तो यहाँ पर हम value रख देंगे तो आजाएगी पार्क की लंबाई इस तरह से यह question आप लोग को कर लेना है और यह chapter number 4 हमारा complete होता है next video में हम start करेंगे chapter number 5